So welcome back friends, स्वागत है सभी को Remedial Time में। दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही खास है, क्योंकि आज का जो वीडियो है इसमें हम आपको दिखाने वाले हैं कि जो Solar Eclipse होता है, वो जो सिचुएशन है, वो जो मोमेंट है किस तरह से होता है, उसी चीज़ को हम PowerPoint के माध्यम से आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। तो होप आपको अच्छा लगेगा, और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे रेगुलरली। तो चलिए बात ना करते हुए ज़्यादा वीडियो को शुरू करते हैं। सो यहाँ पे चलिए पहले जो है हम लोग यहाँ से PowerPoint ओपन कर लेता हूँ। सो ये जो ऑलरेडी जो है ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे करना क्या है, ये जो दोनों आप देख रहे हैं ये दोनों को मैं डिलीट कर देता हूँ, या फिर आप डायरेक्टली जो है लेआउट जो है यहाँ का जो है जो लेआउट आपका इस लेआउट को आप चेंज करके ब्लैंक भी ले सकते हैं, तो कोई बात नहीं इस तरह से। और यहाँ पे जो है आप देख सकते हो ब्लैंक जो है स्लाइड है। तो इसमें आपको करना क्या है, पहले जो है इंसर्ट में जाना है और यहाँ पे शेप से लेके यहाँ पे एक जो है सर्कल को चूज करना है और इस तरह से सर्कल को आपको बिल्कुल मिडिल में इस तरह से बैठा देना है। ध्यान रखिए मिडिल में बैठाना है बिल्कुल, ताकि आपका जो है अच्छा बने। तो ये जो मिडिल में बैठा चुका हूँ, उसके बाद करना क्या है, जो नेक्स्ट जो स्टेप है यहाँ पे इसके ऊपर में राइट क्लिक करना है। सो राइट क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे फॉर्मेट शेप। सो इसमें जाके आपको करना क्या है, जो लाइन कलर है इसे नो कलर कर देना है और क्लोज कर देना है, ठीक है। सो इसी सर्कल को हम Solar Eclipse में कन्वर्ट कर देंगे। किस तरह से करेंगे, सो वीडियो को देखते रहिए शुरू से लेके अंत तक। सो यहाँ पे जो है आपको राइट क्लिक करना है, करने के बाद जो है फॉर्मेट में क्लिक करना है, करने के बाद आप जो है बिल्कुल चले जाइए फिल कलर, फिल में जाने के बाद जो है gradient fill, so gradient fill में क्लिक कर देता है। क्लिक करने के बाद आपका जो है यहाँ पे जो है कलर, कलर यहाँ पे जो है आप देख सकते हो फायर वाला जो ऑप्शन है इसे चूज करना है। चूज करने के बाद जो टाइप है, टाइप को जो आपको है रेडियल कर देना है। सो रेडियल करने के बाद आपका जो डायरेक्शन है, सो डायरेक्शन को यहाँ पे देख सकते हो कि आपके फ्रॉम सेंटर करना है। सो सेंटर करने के बाद आपका जो है आप नेक्स्ट स्टेप है जो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ग्रेडियंट स्टॉप्स। सो यहाँ पे स्टेप वन लिखा है तो इसको आपको करना है स्टेप थ्री। सो और ये जो कलर है इसे येलो कर देना है, बिल्कुल येलो करने के बाद आप सीधे चले जाइए थ्री डी फॉर्मेट में। सो थ्री डी फॉर्मेट में यहाँ पे आप देख, देख सकते हो कि यहाँ पे जो टॉप जो ऑप्शन है यहाँ पे जाना है क्लिक करके। उसके बाद जो है ये बेवल जो है सर्कल है, इस सर्कल में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट जो है बॉटम, उसको भी ये बेवल सर्कल में ही क्लिक करना है। सो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो सिक्स पॉइंट सिक्स पॉइंट करके हर एक जगह में आप लिखा हुआ है कि हाइट जो और विड्थ है। सो इसमें आपको करना क्या है, इस सिक्स को हटा देना है और इसे लगभग एक सौ बीस या फिर एक सौ पंद्रह मीन्स one hundred fifteen, one one five, सभी को करना क्या है आपको वन वन फाइव कर देना है, वन वन फाइव, और इसे भी लास्ट में हम क्या कर देते हैं वन वन फाइव। सो ये करने के बाद आपका जो है कलर जो है यहाँ से सब कुछ ठीक है। सीधा चले जाना आपको सरफेस में। सरफेस में आने के बाद जो मटेरियल्स आप देख सकते हो कि मटेरियल्स को करना क्या है आपको, यहाँ पे ये जो है ट्रांसलूसेंट पाउडर, सो यहाँ पे ये कर देना है, ठीक है। करने के बाद आपको जाना है ये शेडो, शेडो पे क्लिक करना है। शेडो पे क्लिक करने के बाद आपको जो है जो कलर है शेडो का ये फिर से आपको येलो कर देना है। सो येलो करने के बाद आपका जो है यहाँ पे आप देख सकते हो कि ट्रांसपेरेंट बिल्कुल नहीं करना है। साइजेस जो है बिल्कुल थोड़ा सा 105 या 106 कर देते हैं। और उसके बाद जो ब्लर है इसे थर्टी फाइव से फोर्टी मान लीजिए यहाँ पे जो है थर्टी सेवन कर देते हैं। और एंगल बिल्कुल नाइन्टी परसेंट आप रहने दीजिए और उसके बाद जो है डिस्टेंस इसे जीरो कर देता है। तो जीरो करने के बाद जो है हम लोग का जो है मैक्सिमम जो काम है वो फिनिश हो चुका है। तो इसे आप क्या करना है, क्लोज में क्लिक कर देते हैं। सो क्लोज में क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से कुछ जो है सरफेस देखने को मिलता है। सो यहाँ पे हम अभी क्या करेंगे, इसे इसका जो है इस सरफेस का जो ये जो आप देख रहे हो येलो कलर का सन जो आप देख रहे हो इसे और एक कॉपी बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे जो है मैं कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी प्रेस करके और कंट्रोल we press करके एक पेस्ट कर दिया। सो यहाँ पे हम अभी करेंगे क्या, इसको थोड़ा सा सेंटर में फिर से लाएंगे। दोस्तों यहाँ पे एक बात है, जो जो मेजरमेंट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप मेजरमेंट अगर थोड़ा सा इधर उधर हो गया, मान लीजिए आपका जो है जो सिचुएशन से हो सकता है थोड़ा सा गड़बड़ा जाए, तो ध्यान रखिएगा कि ये जो मेजरमेंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ये मेजरमेंट अगर हो गया, सो इसे मैं राइट साइड की तरफ इस तरह से मैं थोड़ा सा दूर भगाऊंगा इसे, बस हो गया। होने के बाद अभी जो है इसे देखिए दो दिख रहा है आपको। सो यहाँ पे जो राइट साइड वाला जो है इसे राइट क्लिक करना है फिर से आपको, करने के बाद फिर से जाना है फॉर्मेट शेप ऑप्शंस पे। सो यहाँ पे देखिए हम लोगों को जो ये जो कलर है थोड़ा सा सॉलिड कलर देना है। देने के बाद यहाँ पे जो है बिल्कुल ब्लैक कर देना है। सो हो गया। उसके बाद जो लाइन कलर है, नो लाइन कलर हमको चाहिए तो नो। उसके बाद शेडो जो है बिल्कुल नो शेडो कर दीजिए। नेक्स्ट जो है थ्री डी फॉर्मेट में आइए। थ्री डी फॉर्मेट में आने के बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो ये जो मटेरियल्स है इसे स्टैंडर्ड कर दीजिए। सो स्टैंडर्ड करने से आपको बिल्कुल इस तरह से जो है ब्लैक कलर का एक आपका जो है सान आ जाएगा। ये जो सर्कल है आपको ब्लैक कलर में दिखना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट जो है आपको करना क्या है, यहाँ पे जो है क्लोज कर देना है। सो क्लोज कर देने के बाद मान लीजिए आपका जो काम है लगभग हो चुका है और यहाँ पे अभी हम जो करेंगे आप देख सकते हो यहाँ पे, तो यहाँ पे बिल्कुल आपको करना क्या है, डायरेक्टली एनिमेशंस में चले जाना है। सो एनिमेशंस में क्लिक करते ही आपका जो है इस तरह का जो है ऐड इफेक्ट दिखेगा। सो ऐड इफेक्ट में क्लिक करते ही आपको जो है मोशन पाथ और इसमें जो है आपको करना क्या है लेफ्ट साइड की तरफ। सो ये इस तरह के लेफ्ट साइड चला जाएगा, ठीक है। सो हालांकि यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल छोटा इधर आधा जा रहा है, तो आपको करना क्या है, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छा से दिखाई दे। सो यहाँ पे जूम करने के बाद आपको दिखाई देगा शायद, ये जो देखिए यहाँ पर भी एक राउंड दिख रहा है, ये जो राउंड दिख रहा है, और आपको देख सकते हो कि इस तरफ भी ये एक राउंड दिख रहा है। तो ज़्यादा जूम हो गया, मैं थोड़ा सा इसे भी कम कर लेता हूँ। और ये जो राउंड को पकड़ के आपको करना क्या है, शिफ्ट बटन को प्रेस करके इस राउंड को प्रेस करके आपको यहाँ तक लेके जाना है, बिल्कुल थोड़ा सा बाहर, ताकि आपका जो है इसके ऊपर से यहाँ तक आए। और इसको पकड़ के जो राइट साइड आप देख रहे हो ग्रीन कलर के साथ जो राउंड है व्हाइट कलर दिख रहा है, इससे भी क्लिक करके इस तरफ यहाँ पर देना है। ध्यान देना है दोस्तों, आपको जो है इस क्लिक करके इधर ड्रैग करने के समय जो है आपको शिफ्ट प्रेस करके जो मेरा जो है काम है वो हो गया बिल्कुल। सो नेक्स्ट जो है आप देखिए इस तरफ आप देख सकते हो कि ये जो ओवल जो यहाँ पे फोर दिख रहा है, इसमें राइट क्लिक करना है। करने के बाद जो है आपको जो टाइमिंग, टाइमिंग में मैं क्लिक कर दिया। सो टाइमिंग यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो स्पीड है, बाकी किसी को भी छेड़छाड़ नहीं करना है। कहने का मतलब है कि कोई भी ऑप्शंस को जो है आपको छेड़छाड़ नहीं करना है, सीधा आप स्पीड पे चले जाइए। चले जाने के बाद यहाँ पे जो है आपको जो है टू सेकेंड मीडियम के बदले यहाँ पे सिक्सटी सेकेंड मीडियम कर देना है और उसके बाद ओके में क्लिक करना है, ठीक है। सो अभी जो है देखिए ये जो हम लोग का जो बैकग्राउंड है ये बिल्कुल ब्लैक होना चाहिए, क्योंकि उस समय ब्लैक रहता है क्योंकि रात का अंधेरा होता है और अंधेरा में जो है आपका जो है स्काई जो है बिल्कुल अंधेरा रहता है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, राइट क्लिक करके जो है फॉर्मेट बैकग्राउंड है उससे क्या करना है, सॉलिड कलर तो है ही है, इसे कलर थोड़ा सा ब्लैक कर देंगे। सो ब्लैक करते ही आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। सो आइए देखते हैं एक डेमो किस तरह से ये थोड़ा सा ये होगा। मैं थोड़ा सा इसे इस तरह से कर दिया। सो डेमो आप हम देखेंगे, चलिए। सो ये जो है बिल्कुल डेमो शुरू हो चुका है। देखिए किस तरह से आपको दिखाई देता है कि हम लोग पावर पॉइंट के माध्यम से हम किस तरह से दिखा सकते हैं। देख, देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है किस तरह से ये जो Solar Eclipse चालू हो गया। हालांकि यहाँ पे जो स्पीड आप देख रहे हो थोड़ा सा ज़्यादा है, क्योंकि अगर हम स्लो देंगे तो वीडियो जो है बहुत ही लंबा हो जाएगा और इसी कारणवश जो है स्पीड को जो है हम थोड़ा सा एक मिनट तक कर दे, यानी सिक्सटी सेकेंड। आप चाहे तो उस समय को थोड़ा सा ये, ये भी कर सकते हैं, एक्सटेंड भी कर सकता है, क्योंकि धीरे धीरे होता है और ये जो है बिल्कुल नेचुरल वे में होता है। तो यहाँ पे वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं जो है एक मिनट रखा है। तो चलिए फिर से एक बार देख लेता है यहाँ पे।